Very good evening everyone, good evening. कैसे हैं आप सभी बच्चे? तो एकदम बढ़िया मज़े से और अपनी तैयारी बहुत अच्छे से आप लोग कंटिन्यू कर रहे होगे। चलिए, very good evening all the dear students. स्वागत है आप सभी बच्चों का आज के सेशन में, जिसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं simple interest और compound interest के क्वेश्चंस। ठीक है, अच्छा, simple interest और compound interest के जो क्वेश्चंस हैं, इसमें मुझे ऐसा लगता है कि simple interest तो आसानी है ना, सभी बच्चों को जो ज़्यादा दिक्कत आती है वो compound interest के क्वेश्चंस में आती है। और उसमें भी अगर मैं बात करूं कि compound interest में भी अगर आपको दिक्कत आती है तो वो ज़्यादा दिक्कत कहाँ पर आती है, जहाँ पर क्वेश्चंस जो है वो फ्रैक्शन पे बेस्ड ज़्यादा हो जाते हैं ना, फ्रैक्शंस या इस तरह के जो क्वेश्चंस आते हैं उनमें थोड़ी सी समस्या ज़्यादा रहती है बच्चों को, ऐसा मुझे लगता है। तो आज हम लोग उसी तरह के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। मैं Ashish Tiwari, आप सभी का मैथ्स का एजुकेटर, आज के सेशन में आप सभी बच्चों का स्वागत करता हूं। गाइस, मैं सिक्स प्लस ईयर्स से मैथ्स आपके SSC के exams के लिए पढ़ा रहा हूं और मैंने SSC CGL के ऑलमोस्ट सभी exams को क्लियर किया हुआ है, है ना। तो आज के सेशन को स्टार्ट करें उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, उसको देखना। और आपको आज के सेशन के बाद compound interest में कोई डाउट नहीं रह जाएगा। compound interest के जो फ्रैक्शनल ईयर और मैंने कुछ टाइप ऑफ क्वेश्चंस आज आपके साथ डिस्कस करूंगा, उसमें आप देखना, आपको सीखोगे, आपको मजा भी आएगा और कुछ नई नई चीजें देखने को मिलेंगी। ठीक है, चलो तो स्टार्ट करते हैं। नोट्स आपको पता है SSC exams के लिए Unacademy बहुत बढ़िया नोट्स प्रोवाइड करती है, तो नोट्स आप देख सकते हैं, है ना। नोट्स कहाँ पर मिल जाता है आपको? सेल्फ स्टडी टैब में मिलता है। जब आप Unacademy का Subscription लेते हो तो यहाँ पर नोट्स आपको प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। आइकॉनिक Subscription में ये नोट्स आपको आपके एड्रेस पे मिलते हैं। आप लोग Unacademy ऐप को तो इंस्टॉल कर ही लो, क्योंकि Unacademy ऐप पर बहुत सारे फीचर्स हैं, लाइक कम्पीट का फीचर है, यहाँ पर आप अपने फ्रेंड्स के साथ, लोगों के साथ बैटल कर सकते हो और बढ़िया से आप कंपटीशन कर सकते हो, अननोन लोगों के साथ आपको मिलेगा और आपको पता चलेगा कि आपकी नॉलेज कितनी है, आपकी स्पीड कितनी है, ये यहाँ से पता चलती है। देन आप आस्क डाउट का फीचर है, इसका यूज कर सकते हैं, आप अपने क्वेश्चंस को पूछ सकते हो। जैसे मैथ्स में अगर कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। मेरा जो सेशन होता है फोर टू फाइव पी एम पर, ये स्पेशल क्लास है, फ्री सेशन रहता है और इसकी जो टाइमिंग है वो क्या रहती है, four to five, Monday to Friday. आप इस टाइम पर Unacademy ऐप को ओपन करके मेरी प्रोफाइल में जा सकते हो। प्रोफाइल सर्च कैसे करोगे, Ashish Tiwari सर्च करना, आपको मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी। और इस प्रोफाइल में आप इस टाइम पर जब भी ज्वाइन करोगे तो मेरा फ्री सेशन रहता है, उसमें आप अपने क्वेश्चंस को इमेज लेकर के क्लिक करके भेज सकते हो और आपको अपने डाउट्स को क्लियर भी कर सकते हो। ठीक है, तो ये सारे फीचर्स आपको Unacademy ऐप पर मिलते हैं, तो आप Unacademy ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिए। जो भी बच्चे सीरियस एस्पिरेंट्स हैं, जो तैयारी कर रहे हैं, तो वो Unacademy ऐप को जरूर इंस्टॉल कर लें। चलो बाकी टॉप एजुकेटर्स के टॉप बैचेस जो ऑलरेडी रनिंग हैं ट्वेंटी फोर्थ नवंबर से आपका All India Rankers Batch है SSC CGL exams के लिए। इसी तरह से Lakshya CHSL बैच है जिसका कि मैं मैथ्स जिसमें पढ़ा रहा हूँ और उसी के रिगार्डिंग मैं आपको आज simple interest और compound interest में compound interest का टाइप बहुत अच्छे से डिस्कस करूंगा। ठीक है, पहले कंबाइंड हम लोग डिस्कस कर लेते हैं और फिर मैं आपको कुछ बढ़िया compound interest के क्वेश्चंस को डिस्कस कराता हूँ। ठीक है, चलिए, तो ये बैच 24 नवंबर से चल रहा है। इसी तरह से एमटीएस का बैच भी चल रहा है, तो आप इनमें भी इनरोल करना चाहते हो तो आपको प्लस Subscription लेना है और ऐसे सारे बैचेस में आप एक साथ इनरोल कर सकते हो। आपको कोड यूज करना है ashish.tiwari। अगर आप ये कोड यूज करते हो तो एक्स्ट्रा टेन परसेंट ऑफ भी आपको मिलेगा। ठीक है, और आइकॉनिक Subscription के लिए भी सेम कोड यूज कर सकते हो ashish.tiwari। चलिए, तो लेट्स क्रैक इट। आपका जो exam है SSC का उसको क्रैक करते हैं, क्लियर करते हैं। देखो, आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं वो क्वेश्चंस जिनमें कैलकुलेशन जो होती है ना वो हाफ ईयरली या फिर बेस्ड कंपाउंडेड होती है, मंथली कंपाउंडेड, इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इस तरह का एक क्वेश्चन मैंने आपके सामने लिया हुआ है। ठीक है, पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, जरा क्वेश्चन को रीड करो। मैं आपके स्क्रीन से हट जाता हूं सो दैट आप क्वेश्चन को प्रॉपरली देख पाओ। पूरा क्वेश्चन आप रीड करिए और क्या क्वेश्चन कह रहा है, कैसे इसको सॉल्व करेंगे वो हम लोग देखते हैं। देखो, क्वेश्चन आपको विजिबल है प्रॉपरली और अब आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना, ट्राई करना स्टार्ट करिए, फिर मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताता हूं कि कैसे इस क्वेश्चन को आप बड़े ही आसानी से कर सकते हो, है ना। ये आपका क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है, A borrowed certain sum of money from the bank at eight percent per annum, interest compounded half yearly, है ना। पर एनम यानी कि साल भर का जो रेट परसेंट है वो आठ परसेंट है और कंपाउंडेड हाफ ईयरली किस तरह से संयोजित होती है, अर्धवार्षिक रूप से संयोजित होता है। जुड़ता कैसे, अर्धवार्षिक रूप से जोड़ा जाता है। तो आपको बताना है, आपसे क्वेश्चन में पूछ रहा है what was the principal, principal क्या था यदि उसे if he pays one nine six eight five one, यानी कि अगर उसे एक लाख छियानवे हजार आठ सौ इक्यावन रुपए की धनराशि बैंक को चुकाई तो उसने कितना उधार लिया था, मूलधन क्या लिया था, ये आपका क्वेश्चन पूछ रहा है। देखो बेटा, इस क्वेश्चन को करने के लिए कैसे करोगे, यहां पर मैं अब आपको तरीका बता रहा हूं, तरीका सीख लो। देखो, पहला साल तो उसने पूरा पूरा दिया, तो पहला साल मैं क्या कहूंगा कि एक साल उसने पूरा दिया तो पूरे साल के लिए रेट परसेंट, रेट परसेंट तो हमेशा ही आठ परसेंट है, आठ परसेंट रहेगा। मैं आपको इस क्वेश्चन को फ्रैक्शनल ईयर के जितने भी क्वेश्चन आएंगे जिनमें भी आपसे साल जो है वो एक साल के जगह डेढ़ साल है, वन पॉइंट थ्री ईयर है, ऐसा कोई भी आपका क्वेश्चन रहेगा तो मैं उसमें क्वेश्चन को करने के लिए सक्सेशन मेथड आपको सिखा रहा हूं। सक्सेशन मेथड आप सीखिए। देखो, पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक साल आपका कंप्लीट होगा कितने रेट से, आठ परसेंट से। अगला एक साल नहीं है, कितना है, आधा साल ही कंप्लीट हो पाएगा आठ परसेंट से। तो मैं आपसे बोलूंगा कि आर और टी, रेट और टाइम, इनका मल्टीप्लीकेशन कर लो, कितना आ गया आठ परसेंट। आठ परसेंट का मतलब होता है दो बटे पच्चीस, यानी कि अगर कोई रेट पच्चीस था तो एक साल में कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। लेकिन अगर आधा साल ही जाओगे तो कितना होगा, चार परसेंट। चार परसेंट का मतलब एक बटे पच्चीस, यानी कि वो अगले साल कितना होगा, पच्चीस से छब्बीस ही जाएगा। तो ये वैल्यू आपकी क्या आ गई, यानी कि अगर मेरे पास प्रिंसिपल कितना होता छह सौ पच्चीस, तो जो मुझे अमाउंट पे करना पड़ता वो कितना करना पड़ता, छब्बीस गुणे सत्ताईस के बराबर। पहले मुझे सिर्फ ये बताओ कितने बच्चों को ये क्वेश्चन इतना समझ में आया जितना मैंने डिस्कस किया। अ, नंदिनी बेटा, क्या आपको यहां तक क्वेश्चन समझ में आ गया, बताइए क्या यहां तक चीजें क्लियर है? यहां तक मैंने कैसे छह सौ पच्चीस की वैल्यू को छब्बीस गुणे सत्ताईस लिखा, ये बात आपको क्लियर हुई? यहां पर मैंने आर टी परसेंट का यूज किया है, जहां पर टाइम मैं एक साल से बड़ा नहीं लूंगा, तो अगर एक साल कंप्लीट हो गया तो मैं उसको लिखूंगा एक साल में आठ परसेंट। आठ परसेंट का मतलब है दो बटे पच्चीस, यानी कि पच्चीस की वैल्यू कितनी हो गई, सत्ताईस के बराबर। अगले साल में हाफ ईयर में आठ परसेंट यानी कि चार परसेंट से बढ़ेगा, चार परसेंट का मतलब एक बटे पच्चीस, तो पच्चीस की वैल्यू कितनी हो गई, छब्बीस के बराबर। यहां तक ठीक है? चलो मैं एक बार रिपीट कर रहा हूं, फिर से आप देखो, फिर से समझ लो। नहीं समझ में आया आप बोल दो, कमेंट कर दो कि नहीं समझ में आया, मैं रिपीट कर दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो एक बार फिर से समझ लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और ऐसे एक नहीं पूरे क्वेश्चन आज के सेशन में मैं आपको फ्रैक्शनल ईयर और जब कंपाउंडेड मंथली हाफ ईयरली ऐसा होता है ना, वही मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। देखो भाई, आपने क्या बोला कि रेट परसेंट कितना है, रेट परसेंट है आठ परसेंट के बराबर। क्वेश्चन को एक बार फिर से रीड कर लो, मैं आपको इसको करने का तरीका सिखा रहा हूँ। ए ने अर्धवार्षिक रूप से कितना आठ परसेंट की दर से चक्रवृद्धि ब्याज की दर से एक निश्चित धनराशि उधार ली। मूलधन क्या था, यदि उसने एक वर्ष छह माह में एक लाख छियानवे हजार आठ सौ इक्यावन रुपए की धनराशि बैंक को चुकाई। ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, कैसे करेंगे? देखो अगर ये वार्षिक होता, अगर ये वार्षिक होता तो हम लोग डेढ़ साल को कैसे लिखते हैं, हम लोग बोलते हैं एक साल यहाँ कंप्लीट हुआ और आधा साल यहाँ कंप्लीट हुआ। एक साल में रेट परसेंट आठ परसेंट, अगले साल भी रेट परसेंट आठ परसेंट, लेकिन क्योंकि आधा साल ही हुआ तो ये मैं आपको बता रहा था कि आठ परसेंट एक साल में जाएगा, आर इंटू टी का मतलब आठ परसेंट हो गया, और अगले साल के लिए आधा साल तो आठ परसेंट, तो आप क्या बोलते अगले साल के लिए मैं चार परसेंट से इंक्रीज कर सकता हूँ।
ये वैल्यू तब होती जब ये हमारा जो कंपाउंड है ये कैसा होता, एनुअली होता, तब ये क्वेश्चन को करने का तरीका होता। लेकिन यहाँ क्वेश्चन को कैसा अर्धवार्षिक रूप से कर रहे हैं, अर्धवार्षिक रूप से करने पर रेट कैसा हो जाता है, आधा हो जाता है, यानी कि आठ परसेंट की जगह ये कितना हो जाएगा, मात्र चार परसेंट हो जाएगा। और क्वेश्चन में आपसे क्या बोल रहे हैं, और आपका जो समय है वो कितना है, एक साल छह महीने। तो आप देखो हर छह महीने में आप क्या करोगे, अमाउंट पे ब्याज दोगे, तो एक साल छह महीने कितना होता है, आपने कहा सिक्स मंथ्स की एक साइकिल, सिक्स मंथ्स की एक साइकिल, सिक्स मंथ्स की एक साइकिल, ऐसे कितनी तीन साइकिल्स बन जाएंगी। चार परसेंट का मतलब कितना हो जाएगा, पच्चीस से छब्बीस ये आ जाएगा। तो तीन साइकिल्स पे कितना आएगा, पच्चीस से छब्बीस, पच्चीस से छब्बीस, ये इस तरह से आप तीन बार इस तरह से लिखोगे। ठीक है, यहां तक क्लियर है, यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं। तो आप बोलोगे कि भाई तीन बार के बाद कितना आएगा। अब देखो छब्बीस का आपको क्यूब याद है कि नहीं, भाई मुझे भी नहीं याद है, लेकिन मुझे तेरह का क्यूब याद है। तेरह का क्यूब कितना होता है, टू वन नाइन सेवन। तो यहां पर मैं तेरह के क्यूब में कितने से, दो का क्यूब आठ से गुणा कर दूंगा, तो ये मुझे छब्बीस का क्यूब मिल जाएगा। कितना आ जाएगा, आठ सते छप्पन के छह, हासिल लगेगा पांच, नौ अठे बहत्तर और पांच सतहत्तर के साथ हासिल लगेगा सात, आठ एकम आठ सात पंद्रह के पांच, हासिल लगेगा एक, आठ दूनी सोलह और एक सत्रह। तो ये मुझे पता चल गया छब्बीस का क्यूब। ठीक है, देखो छब्बीस का क्यूब मुझे भी नहीं याद है, लेकिन मुझे तेरह का क्यूब याद है। तो तेरह के क्यूब से छब्बीस का क्यूब निकाल सकते हैं। पच्चीस का क्यूब कितना होता है, पंद्रह छह सौ पच्चीस। ठीक बात है, यहां तक समझ में आ गया। तो आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, जो आपका अमाउंट है वो कितना दिया गया क्वेश्चन में, one nine six eight five one. आपके अकॉर्डिंग जो वैल्यू है वो कितनी है, वन सेवन फाइव सेवन सिक्स। ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना है, one nine six eight five one. मुझे बताओ कितने से गुणा करने पर ये आएगा। देखो यहाँ सत्रह हजार है, यहाँ एक लाख छियानवे हजार है, तो सत्रह हजार है और एक लाख छियानवे हजार है, मतलब दस बार गुणा करूंगा तो भी एक लाख पिछहत्तर ही हजार आएगा। तो दस से तो बड़ा नंबर आने वाला है। और छह अगर नंबर है मेरे पास यहाँ पर, तो छह में कितने से गुणा करें कि यूनिट डिजिट एक आ जाए, बताओ। तो यहाँ पर इसको आपको देखना पड़ेगा, शायद पूरा कटे या नहीं कटे, इसका भी कुछ कंफर्म नहीं है। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं, देखो और यहाँ पर है ना, ये आपका अप्रोक्सीमेट तो नहीं है ना कहीं पर भी, ए बोरोड सम ऑफ मनी, तो अप्रोक्सीमेट तो नहीं है। तो one nine six eight five one इसको डिवाइड कर दोगे कितने से, वन सेवन फाइव सेवन सिक्स से, और इसको मल्टीप्लाई कर दोगे पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस से। तो इसको आप सॉल्व कर लोगे और ये आपका आंसर अप्रोक्सीमेट निकल करके आएगा। आई थिंक यहाँ पर अप्रोक्सीमेशन किया जा रहा है कुछ, तो इसको सॉल्व किया भाई किसी बच्चे ने?
अच्छा, SSC स्टूडेंट बोल रहा है कि इसका आंसर जो है 17499 अप्रोक्सीमेट आ रहा है, मतलब यहाँ पर क्वेश्चन जो है वो पूरा पूरा कटने वाला नहीं है ना। चलिए, तो ऐसा क्वेश्चन थोड़ा सा कभी कभी ऐसा मिल जाता है जहाँ पर पूरा पूरा नहीं कटता है, वरना कट जाए, जनरली क्वेश्चंस ऐसे कट जाते हैं, ठीक है ना। और इसका आंसर चेक कर लेते हैं, तो यहाँ पर भी मैंने आंसर की लगा भी ली है, तो इसका answer B part is the right answer, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन भी आ जाओ। ऐसे ही सभी क्वेश्चन बहुत बढ़िया बढ़िया हैं, क्वेश्चन का डाटा जो है बहुत अच्छा है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसको अटेम्प्ट करो जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लो। सिमिलर क्वेश्चन ही है, अर्धवार्षिक रूप से संयोजित होता है, तो रेट परसेंट फिर से कितना हो जाएगा, चार परसेंट, चार परसेंट मतलब एक बटे पच्चीस, तो पच्चीस से छब्बीस हो जाएगा। अब हम लोग प्रीवियस डाटा का यूज करेंगे। प्रीवियस डाटा जो हम लोगों ने निकाला था पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस से कितना हो गया, सत्रह हजार पांच सौ छिहत्तर। तो मैं क्या कहूंगा, पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस से कितना हो गया, सत्रह हजार पांच सौ छिहत्तर। ये पच्चीस का क्यूब हो गया, यहाँ पर छब्बीस का क्यूब हो गया। तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपको बताना है, सैंतीस हजार पांच सौ रुपए के मूलधन पर, सैंतीस हजार पांच सौ रुपए यानी पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस की वैल्यू कितना बोल दिया, सैंतीस हजार पांच सौ रुपए, इसके मूलधन पर क्या पूछ रहा है, चक्रवृद्धि ब्याज की दर से मिश्रधन क्या होगा, इसकी वैल्यू आपको बतानी है। तो ये देख लो कितना हो जाएगा भाई, देखो ये तो कितना लिखा हुआ है, एक की वैल्यू निकाल लेंगे, आप कहोगे पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दी गई, सैंतीस हजार पांच सौ के बराबर। तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सैंतीस हजार पांच सौ डिवाइडेड बाई पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस, ठीक है ना, और इसमें गुणा कर दोगे कितना, सत्रह हजार पांच सौ छिहत्तर के बराबर। तो अब आप इसको सॉल्व करोगे और इसका आंसर कितना आ जाएगा, देखो एक सौ पच्चीस से अगर मैं काटूं, मतलब ये कितना लिखा हुआ है, पच्चीस का क्यूब है, तो इसको लिख सकता हूं पच्चीस गुणे पच्चीस गुणे पच्चीस। इसमें अगर मैं इसको पच्चीस से काटूंगा तो पच्चीस से कितनी बार जाएगा, बल्कि एक सौ पच्चीस से अगर मैं काटूं, यानी कि इसको पांच इसमें नीचे लिख लेता हूं, तो ये कितनी बार जाता है, तीन बार जाता है। और एक पच्चीस से सौ को काट दोगे तो आ जाएगा चार, तो ये कितना आ गया, चार तीन बारह बटे पांच आ रहा है। यानी कि इसका मुझे क्या करना है, बारह बटे पांच से गुणा कर देना है। तो बारह बटे पांच से गुणा कर दोगे तो कितना आ जाएगा, देखो बारह बटे पांच से गुणा करने के बजाय दो से मल्टीप्लाई एंड दो से डिवाइड कर दो, तो ये कितना, चौबीस से इसमें गुणा कर दो और नीचे में कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। चौबीस से गुणा करोगे तो कितना आएगा, छह चौको चौबीस, तो आपका चार आएगा। अब दशमलव चार आपका यहाँ पर भी है, दशमलव चार आपका यहाँ पर भी है, तो आगे गुणा करना पड़ेगा, चौबीस छक्का एक सौ चौवालीस, तो आपका चार आएगा, चौदह आपका हासिल लग जाएगा, और चौबीस सत्ते कितना हो जाएगा, वन सिक्सटी एट, वन सिक्सटी एट और चार वन सेवेंटी टू, one eighty two, तो ये आ जाएगा दो, अट्ठारह आपका हासिल लग जाएगा। चौबीस पंचे एक सौ बीस, एक सौ बीस और अट्ठारह कितना हो जाएगा, एक सौ अड़तीस के आठ आ जाएगा। तो आठ आ गया, यहां से अंतर आ गया, देखो एट टू आ गया, यहाँ एट टू यहां पर है, कौन सा ऑप्शन हो गया, A part is the right answer. अच्छा, आपने ए पार्ट आंसर निकाल लिया, लेकिन अगर आप ए पार्ट आंसर निकालने के बाद ए ऑप्शन टिक कर दोगे तो गलती हो जाएगी, ध्यान रखना।
कभी कभी ऐसा क्वेश्चन भी दे देता है कि चार ऑप्शन ऊपर बनाए और उनको भी चार ऑप्शन नीचे सफल कर दिया, तो ये डबल क्वेश्चन हो जाता है जिसमें राइट आंसर फाइंड आउट करना और भी मुश्किल हो जाता है ना। चलिए तो सी पार्ट ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए और नेक्स्ट क्वेश्चन का राइट आंसर देखो क्या होगा, इसको अटेम्प्ट कर लो, ये भी क्वेश्चन बढ़िया है। देखो क्वेश्चन को रीड करो, यहाँ तो क्वेश्चन का डाटा आसान है। बोल रहा है बीस प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर चक्रवृद्धि ब्याज पर उधार दी गई एक धनराशि दो वर्षों में नौ सौ चौसठ रुपए का ब्याज देती है। यदि ब्याज प्रतिवर्ष देय की तुलना में छमाही देय होता तो प्राप्त होने वाली राशि ज्ञात करें। ये आपका क्वेश्चन है। देखो आपने कहा बीस परसेंट प्रतिवर्ष की दर से दो वर्षों में बीस परसेंट मतलब एक बटे पांच, तो पांच से छह और पांच से छह ऐसे जाएंगे, तो दो वर्षों में कितना हो जाएगा, पांच का स्क्वायर पच्चीस और छह का स्क्वायर कितना हो जाएगा छत्तीस के बराबर। तो ब्याज कितना मिलेगा, ग्यारह रुपए का ब्याज मिलेगा, ठीक है ना, देख लो। अब बोल रहा है ये नौ सौ चौसठ रुपए का ब्याज देती कब, अधिक। देखो हिंदी में थोड़ा सा लैंग्वेज गलत है, इंग्लिश को पढ़ोगे तो समझ में आएगा। A sum of money lent at compound interest for two year at twenty percent per annum would fetch nine sixty four more, ज्यादा करती अगर interest was payable half yearly then it was payable annually. तो देखो अगर एनुअली पेएबल होगा तो कितना ब्याज देना पड़ेगा, ग्यारह ब्याज देना पड़ेगा पच्चीस रुपए पर। लेकिन क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अगर मैं हाफ ईयरली देखूं तो कितना हो जाएगा, तो हाफ ईयरली के केस में आपको पता है रेट परसेंट कितना हो जाता, टेन परसेंट, और ब्याज जो देना पड़ता कितना देना पड़ता, अगर मैं दस हजार रुपए ले लूं तो दस हजार रुपए पर चार वर्ष का निकाल दोगे तो कितना आ जाएगा, फोर सिक्स फोर वन, चार हजार छह सौ इकतालीस, इतना ब्याज देना पड़ता। अगर दस हजार रुपए पे मैं बीस परसेंट के हिसाब से पूछूं तो दो वर्ष का ब्याज कितना आएगा, आप बोलोगे दस पर बीस परसेंट के हिसाब से एक साल में दो हजार और अगले साल में दो हजार तो देना ही पड़ता, तो चार हजार और दो हजार का बीस परसेंट यानी कि चार हजार चार सौ ब्याज आपको देना पड़ता। तो इसकी तुलना में ये कितना ज्यादा है, इसकी तुलना में ये ज्यादा है दो सौ इकतालीस, तो ये आ जाएगा टू फोर्टी वन। तो टू फोर्टी वन की वैल्यू क्वेश्चन में कितना दिया गया है, नाइन सिक्सटी फोर के बराबर।
तो 241 की वैल्यू 964 है, तो कितने से गुणा किया जा रहा है, चार से गुणा किया जा रहा है। तो आपसे अगर प्रिंसिपल पूछा जाए what is the sum, principal आपको बताना है, तो चार से गुणा कर दोगे कितना आ जाएगा, चालीस हजार के बराबर, ठीक है ना। हिंदी में थोड़ा सा डाटा गड़बड़ है, हिंदी को इसीलिए मैंने स्किप कर दिया। आप इंग्लिश से क्वेश्चन पढ़ोगे, इंग्लिश का आंसर करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन आसान था, समझ में भी आ गया, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। इसका आंसर देखो ए पार्ट ही है, यही आ गया हमारा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ और इस क्वेश्चन का राइट आंसर फाइंड आउट करो। ये क्वेश्चन तो और ही गजब का है। एक जनवरी और एक जुलाई को क्या करता है, छह हजार रुपए जमा करता है। एक बैंक अर्धवार्षिक रूप से बीस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की twenty percent compound interest per half year ऐसा एक बैंक देता है। वर्ष के अंत में ब्याज के माध्यम से उसे कितनी राशि मिलेगी। देखो एक क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इसकी लैंग्वेज को मैं आपको समझाता हूं। देखो जनरली क्वेश्चन ऐसे मिलता है कि बीस percent per annum compounded half yearly. Question generally आप आपने ऐसे देखा है कि कंपाउंड वो कैसे हो रहा है, हाफ ईयरली हो रहा है, लेकिन जो रेट परसेंट दिया होता था वो पर एनम दिया होता था। ऐसे क्वेश्चंस में क्या करना पड़ता है, इस पर एनम को पर हाफ ईयरली कन्वर्ट करने के लिए आधा करना पड़ता है। लेकिन ये जो क्वेश्चन है ना, ये डायरेक्टली क्या बोल रहा है, एक bank 20% compound interest per half year ही दे रहा है, यानी कि जो रेट परसेंट है वो कितना है, आधे वर्ष के लिए ही आपको सीधे से दे दिया गया है। समझ गए ना भाई। तो ये 20% ही चलेगा, इसको 10% करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो बोल रहा है अर्धवार्षिक रूप से 20% चक्रवृद्धि ब्याज की पेशकश करता है। एक ग्राहक एक वर्ष में 1 जनवरी और 1 जुलाई को 6000 रुपए जमा करता है। देखो जो पहला 6000 रुपए जमा करेगा उस पे 20% की दर से कितना, 10% 600, 20% की दर से 1200 रुपए उसको मिलेगा। फिर वो 1 जुलाई आ जाएगी, 1 जुलाई पे वो एक हजार छह हजार रुपए और जमा करेगा, तो वर्ष के अंत तक इस, इस पे तो वो मिलेगा ही उसको 1200 रुपए, इस 6000 पे भी 1200 रुपए मिलेगा यहां पर इस वाले टाइम पीरियड में। और बताओ क्या मिलेगा, इस 1200 पे भी 20% के हिसाब से ब्याज मिलेगा, तो 10% 120, 20% 240, तो कितना ब्याज मिल गया बताओ जरा।
तो आप क्या कहोगे, छह हजार, छह हजार तो हमारा प्रिंसिपल हो गया, इसको हटा दो, बारह सौ, बारह सौ और बारह सौ कितना हो गया, अट्ठारह सौ, है ना, बारह चौबीस बारह तीन छत्तीस, सॉरी छत्तीस सौ, और दो सौ चालीस और जोड़ोगे तो अड़तीस सौ चालीस का ब्याज मिलेगा। आ, बेटा SSC स्टूडेंट, जो आपने गलती करी वो पता है क्या है, आपने इस बीस परसेंट को दस परसेंट में कन्वर्ट किया, और ये तब करते हैं जब बीस परसेंट पर एनम, बीस प्रतिशत वार्षिक दर संयोजित अर्धवार्षिक रूप से कहा जाए। जब क्वेश्चन में डायरेक्टली बोल रहा है कि अर्धवार्षिक रूप से बीस परसेंट की दर है, तो आंसर आपका गलत हो गया। समझ में आया आपको कहां पर मिस्टेक हो रही है? ये क्वेश्चन बहुत स्टार मार्क कर लो और इसको हमेशा के लिए लिख लो अपने पास। ये क्वेश्चन ऐसे कभी-कभी पूछा गया है एक आध बार एग्जाम में, जिसमें आपको डायरेक्टली ये गिवन होता है कि रेट परसेंट कितना है, बीस परसेंट है, है ना। ये वाला क्वेश्चन बहुत स्पेशल क्वेश्चन है, नाइन्टी परसेंट बच्चे इसमें गलती कर देते हैं, इसको सीधे से बीस को दस कर देते हैं। बीस को दस की जरूरत नहीं है। जब वो बोले बीस परसेंट पर एनम, बीस परसेंट वार्षिक लेकिन अर्धवार्षिक रूप से संयोजित होता है, तब हम लोगों को इस बीस को दस करना पड़ता है। लेकिन क्वेश्चन ने सीधे से अर्धवार्षिक रूप से ही ब्याज की दर दे दी, तो ऐसे में अर्धवार्षिक रूप से ब्याज की दर बीस परसेंट ही लगाएंगे हम लोग। कितने बच्चों को क्वेश्चन समझ में आया बताओ? बढ़िया है, समझ में भी आ गया, ठीक है ना। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा। देखो इसका आंसर कितना है, बी पार्ट है, बी पार्ट यानी अड़तीस सौ चालीस के बराबर, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से क्वेश्चन को रीड करना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ और इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो। देखो ये भी क्वेश्चन वही सेम है, bank offers twenty percent compound interest per half year, अर्धवार्षिक रूप से सीधे से उसने दे दिया बीस परसेंट का ब्याज की पेशकश करता है। एक ग्राहक एक वर्ष में एक जनवरी और एक जुलाई को अट्ठाईस सौ रुपए जमा करता है, वर्ष के अंत में ब्याज के माध्यम से उसे कितनी राशि मिलेगी? जरा सॉल्व करके इसका आंसर निकालिए, देखिए कितने बच्चे इसका आंसर निकाल सकते हैं। अटेम्प्ट कर लो इस क्वेश्चन को।
देखिए भाई कैसे करेंगे, सिमिलर क्वेश्चन है। अट्ठाईस सौ रुपये जब वो जमा करेगा, है ना, तो पहले छह महीनों के लिए उसे कितना ब्याज मिलेगा, बीस परसेंट, दस परसेंट दो सौ अस्सी, बीस परसेंट पाँच सौ साठ। अगला समय आ जाएगा, आपने कहा अगले छह महीनों के लिए पाँच सौ साठ तो उसको मिलेगा ही। अट्ठाईस सौ रुपये उसने और जमा किए, तो इस अट्ठाईस सौ रुपये के लिए भी पाँच सौ साठ मिलेगा, और इस पाँच सौ साठ पे भी ब्याज मिलेगा कितना, बीस परसेंट, दस परसेंट छप्पन, बीस परसेंट एक सौ बारह। तो कुल ब्याज कितना मिलेगा, पाँच सौ साठ का तीन गुना कर दोगे, पाँच सौ का तीन गुना पंद्रह सौ, साठ का तीन गुना एक सौ अस्सी, पंद्रह सौ और एक सौ अस्सी सोलह सौ अस्सी, सोलह सौ अस्सी में एक सौ जोड़ते सत्रह सौ अस्सी, सत्रह सौ अस्सी में बारह जोड़ोगे सत्रह सौ बानवे। ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, that is C part is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन समझ में आ गया। चलिए ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन बहुत बढ़िया भाई, देखो सारे क्वेश्चन बहुत गजब के हैं, मजा आएगा आपको। अगर आप अटेम्प्ट कर पा रहे होगे तो बिल्कुल मजेदार है, नहीं अटेम्प्ट कर पाओगे तो थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चंस हैं, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। एक धनराशि को वार्षिक संयोजन के लिए दस प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर पर उधार दिया गया है, टेन परसेंट पर एनम है। बोल रहा है यदि कंपाउंडिंग कैसी होती, यदि अर्धवार्षिक होने पर ब्याज अस्सी रुपए बढ़ जाता है तो उधार दी गई राशि क्या है, ये क्वेश्चन है। रेट परसेंट कितना है, टेन परसेंट है। देखो कैसे करोगे, बहुत आसान क्वेश्चन है, है ना। मैंने कहा अगर मैं सौ रुपए किसी को उधार देता हूं तो एक वर्ष में कितना ब्याज देगा, दस परसेंट की दर से दस रुपए का ब्याज देगा। लेकिन अगर मैं एक वर्ष के लिए ही क्या कर दूं, अर्धवार्षिक रूप से ब्याज कैलकुलेट करने लगूं तो ब्याज मुझे कितना मिलेगा। और सुमित सिंह राजपूत बोल रहे हैं पिछले वाला क्वेश्चन को एक बार सर फिर से बता दीजिए। बेटा प्रीवियस क्वेश्चन पे वापस आएंगे, इस क्वेश्चन को एक बार समझ लेते हैं, फिर पिछले वाले क्वेश्चन पे चलते हैं तुरंत, ठीक है। आपको नहीं समझ में आया, आपने कमेंट किया, हम लोग वापस चलते हैं। एक बार इस क्वेश्चन को मैं समझा देता हूँ। तो देखो इस पे ब्याज कितना मिलेगा, अब रेट परसेंट कितना हो जाएगा, पांच परसेंट, तो आप कहोगे छह महीने में पांच मिलेगा, अगले भी छह महीने में पांच, और इस पे क्या पांच का पांच परसेंट यानी कि दशमलव दो पांच, दशमलव दो पांच यानी एक बटे चार, एक बटे चार की वैल्यू कितना अस्सी, एक की वैल्यू तीन सौ बीस, एक की वैल्यू तीन सौ बीस, तो सौ की वैल्यू बत्तीस हजार के बराबर। ये क्वेश्चन बत्तीस हजार, बहुत अच्छा, SSC student, very good, B part is the right answer. अब प्रीवियस क्वेश्चन पे आ जाते हैं जो कि सुमित सिंह राजपूत ने पूछा है। सुमित बेटा देखो, आपके मन में यही आ रहा होगा कि सर बीस परसेंट है, अर्धवार्षिक है, हमारे सर ने पढ़ाया था कि रेट परसेंट को आधा कर देते हैं, समय को दोगुना कर देते हैं, तो आप दस परसेंट क्यों नहीं कर रहे हो।
बेटा रटी रटाई बातों से कभी भी एग्जाम नहीं निकलता, आपको कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा। बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कॉन्सेप्ट को समझ लो। कॉन्सेप्ट क्या कह रहा है? कॉन्सेप्ट ये कह रहा है कि 20% जो है ना वो क्या है, compound interest है पर हाफ ईयर, यानी कि हर छमाही के लिए ही रेट परसेंट दे दिया गया, और छमाही के लिए जब रेट परसेंट दे दिया गया तो उसको आधा करने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो मैंने क्या किया, अट्ठाईस सौ रुपए जमा किया अगर मैंने 1 जनवरी को, तो मुझे बताओ 1 जुलाई तक यानी 6 महीने में कितना ब्याज मिलेगा, 20% का ब्याज कितना हो गया, 560। अगले 6 महीने के लिए अगर मैं कुछ और नहीं जमा करता तो इस 2800 पे 560 मिलता और इस ब्याज पे ब्याज 20% 112 मिलता। लेकिन मैंने अगले 6 महीने के लिए फिर से 2800 जमा कर दिया तो अब मुझे कितना ब्याज मिलेगा, इस पर 560 मिल जाएगा। समझ गए भाई, क्लियर हो गया। तो यहाँ भी 560, यहाँ भी 560 और इस 560 पे ब्याज 112, तो टोटल सम मैंने कर दिया, 560 का 3 गुना किया कितना आ गया 1680, उसमें 112 जोड़ दिया तो ये आपका कितना आ गया 1792। सुमित बेटा समझ में आ गया आपको, क्लियर हो गया? ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन समझ में आ गया, ये क्वेश्चन हम लोगों ने अटेम्प्ट कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए और नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये भी सिमिलर क्वेश्चन है, सेम टू सेम। अगर समझ में आ गया तो जरा इस क्वेश्चन का आंसर निकाल के दे दो। सेम टू सेम क्वेश्चन है, सेम टू सेम क्वेश्चन है, जरा अटेम्प्ट करिए। 10% जो दर है वो छमाही की है। आपको बोल रहा है एक ग्राहक एक वर्ष में 1 जनवरी और 1 जुलाई को 5200 रुपए जमा करता है, वर्ष के अंत में उसे कितना ब्याज मिलेगा इस राशि पर? कैसे करोगे? 1 जनवरी को 5200 रुपए, आप कहोगे सर 6 महीने कंप्लीट होंगे, 10% मिल जाएगा 520। कितनी डेट आ गई, 1 जुलाई आ गई। आपने फिर से 5200 रुपए जमा कर दिए, ये वर्ष का अंत आएगा, दिसंबर की 31 तारीख आएगी, आपने कहा इस 5200 पे 10% 520 ब्याज मिलेगा, इस 5200 पे 10% 520 का ब्याज मिलेगा। ये बैठे बैठे क्या करेगा, ये भी बैठे बैठे ब्याज बनाएगा, 10% ब्याज यानी कि 52 रुपए ये भी देगा। कुल ब्याज कितना आ जाएगा, 520 का 3 गुना, 500 का 3 गुना 1500, 20 का 3 गुना 60, 1560 ये देगा। ब्याज पे ब्याज कितना आ गया 52 रुपए। टोटल सम कर दोगे 2 6 5 11 का 1, हासिल लगेगा 1, 1612 रुपए ये इसका ब्याज आ जाएगा। देखो अगर प्रीवियस क्वेश्चन में नहीं समझ में आया होगा तो यहाँ पे बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा, है ना। तो 1612 B part is the right answer. ठीक है, समझ में आ गया अभी।
अगर थोड़ा कहीं हल्का फुल्का डाउट रह गया होगा तो वो इस क्वेश्चन के माध्यम से क्लियर हो गया होगा, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। और नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा आसान क्वेश्चन, SSC CGL के प्रीलिम्स में पूछा हुआ क्वेश्चन है। आपको बताना है effective annual rate of interest corresponding to a nominal rate of 19% per annum payable half yearly. ये मुझे बताओ कि अगर 19% प्रति वर्ष की दर जो कि अर्धवार्षिक रूप से देय होती है, इसकी प्रभावी वार्षिक दर क्या है? क्वेश्चन का मतलब ये है कि अगर मैं 19% प्रति वर्ष की दर से इससे अर्धवार्षिक रूप से ब्याज कैलकुलेट कर रहा हूं, तो मुझे एक बात बताओ कि अफेक्टिवली प्रभावी रूप से जो मेरा पैसा है वो साल भर बाद कितने रुपए से बढ़ जाएगा? प्रभावी रूप से जो मेरा पैसा है अगर मैं 100 रुपए लगाऊं तो वो अब कितना हो जाएगा? यही आपसे बस क्वेश्चन पूछ रहा है, यही प्रभावी दर होती है। आता है इस तरह का क्वेश्चन करना सभी को? बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई। इसमें एक ऑप्शन मैं और जोड़ दे रहा हूँ, जो अगर किसी, क्योंकि कोई कोई बच्चे इस तरह की गलतियां भी करते हैं, 41.61 ये ऑप्शन भी जोड़ लो, तो बताओ जरा क्या आंसर आ जाएगा। हाँ भाई सुमित, देखो आपने बेटा वो गलती करी जो बहुत कॉमन मिस्टेक है और जो बच्चे स्टार्टिंग में पढ़ने के बाद गलती करते हैं। देखिए अब मैं आपको सिखा रहा हूँ इस क्वेश्चन को। देखो इस बार क्वेश्चन ने पहले क्या बोला कि जो 19% है वो कैसा है, प्रति वर्ष का है, प्रति वर्ष है। तो जब मैं अर्धवार्षिक रूप से कैलकुलेट करूंगा तो कितना कैलकुलेट करूंगा, इसको इसको मैं कैलकुलेट करूंगा nine point five, nine point five percent से। तो 9.5% कितना, अगर मैं 100 रुपए लूंगा तो 9.5 मुझे ब्याज मिल जाएगा। अगले छह महीने में 9.5 ब्याज और मिल जाएगा। लेकिन ये 9.5 अगले छह महीने के लिए बैठा थोड़ी रहेगा, इस 9.5 पे 9.5% का ब्याज मिलेगा। 9.5 का 9.5 कितना हो जाएगा, ये कैलकुलेट करोगे तो कितना आएगा, 9.5 का स्क्वायर, तो कितना होता है नौ गुणे दस यानी नब्बे पच्चीस, नब्बे पच्चीस आएगा, दशमलव में लग जाएगा तो point nine zero two five ये इतना बन जाएगा। तो आप क्या बोलोगे, साढ़े नौ और साढ़े नौ कितना हो गया, उन्नीस, और उन्नीस दशमलव नौ ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा, 19.9% ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। कितने बच्चों को ये बात समझ में आई बताओ जरा। भाई साढ़े नौ आपका कितना था, 9.5, और इसका 9.5% का मतलब कितना हुआ, बटे में 100, तो पंचानवे का स्क्वायर मैंने निकाला कितना आ गया, नब्बे पच्चीस, नब्बे पच्चीस में बटे में 100 करूंगा तो 90.25, और ये दो दशमलव थे तो ये दो दशमलव कहां पर लेकर आ जाएंगे, 0.9025, तो साढ़े नौ और साढ़े नौ उन्नीस और उन्नीस दशमलव नाइन जीरो टू फाइव ये इसका अफेक्टिव रेट परसेंट होगा। समझ में आया आपको?
क्लियर हुआ? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? B part will be the right answer. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मैं आपको फिर से बोल रहा हूं, बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर सी पार्ट या डी पार्ट या ए पार्ट लगा देंगे, बट इस क्वेश्चन का राइट आंसर कितना होगा? 19.9। अगर मैं इसी तरह से इस क्वेश्चन को एक थोड़ा आसान क्वेश्चन में बना दूं, मैं ये बोलूं कि भाई 10% है पर एनम की रेट परसेंट है और हाफ ईयरली आपका compound interest कैलकुलेट होता है, इसकी प्रभावी दर बताओ, अफेक्टिव रेट परसेंट बताओ। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कितने बच्चे कर सकते हैं? अफेक्टिव रेट परसेंट इस केस में कितना आ जाएगा? आप बोलोगे सर 10% है, हाफ ईयरली होगा तो 5% से होगा, तो 5% और 5 का 5% यानी कि 0.25%, तो जो इसकी अफेक्टिव रेट परसेंट हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी? 10.25% के बराबर। बात समझ गए? वैसे ही जैसे यहाँ 19% जो है वो ईयरली है, आपसे बोल रहा है हाफ ईयरली करो, तो आपने कहा ये हो जाएगा 9.5, अगले छह महीने में भी 9.5, साढ़े नौ का साढ़े नौ पॉइंट नाइन जीरो टू फाइव, तो टोटल अफेक्ट कितना आ गया? साढ़े नौ, साढ़े नौ, उन्नीस दशमलव नौ जीरो दो पाँच। या तो ऐसे लिख लो या ऐसे लिख लो। क्लियर हो गया? बहुत अच्छा आकाश जैन बेटा, आपको समझ में आया? अफेक्टिव रेट परसेंट पे क्वेश्चन पूछा गया है, SSC ने दो तीन बार पूछा है और ये क्वेश्चन उनमें से सबसे बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन एक बढ़िया क्वेश्चन है, जरा इसको सॉल्व करो। मैंने आपको बोला फ्रैक्शनल ईयर हम लोग डिस्कस कर रहे हैं आज, तो फ्रैक्शनल ईयर में सबसे अच्छा क्वेश्चन जो बनता है वो इस तरह से बनता है कि दो सही दो बटे तीन वर्षों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज की गणना करें। देखो भाई करिए गणना और निकालिए, यदि ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित होता है तो आपको बताना है ब्याज कितना आएगा। सॉल्व कर लोगे इस क्वेश्चन को? देखो अटेम्प्ट कर लो। मैंने आपको क्लास के स्टार्टिंग में सक्सेशन मेथड का यूज करते हुए फ्रैक्शनल ईयर को सॉल्व करना सिखाया था। देखो दो वर्षों का मतलब है एक साल, एक साल और दो बटे तीन साल। रेट परसेंट हमेशा आपका फिक्स रहता है पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट और पंद्रह परसेंट। अगर कभी किसी क्वेश्चन में रेट परसेंट चेंज करे तो आप इस तरह से चेंज कर दोगे ना तो भी आप क्वेश्चन को बड़े आसानी से कर लोगे, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, कैसे करोगे? आपने कहा सर पहले साल पंद्रह परसेंट से बढ़ेगा, पंद्रह परसेंट का मतलब होता है तीन बटे बीस। तीन बटे बीस का मतलब अगर पहले साल बीस रुपए है तो तीन रुपए का ब्याज मिल जाएगा। दूसरे साल भी पूरा पूरा साल गया पंद्रह परसेंट की दर से तो बीस रुपए का तीस रुपए, तेईस हो जाएगा।
तीसरा साल पूरा हो ही नहीं पाया, दो तिहाई हुआ तो पंद्रह परसेंट ना बढ़ करके कितना बढ़ेगा, तीन से काटोगे पंद्रह को पांच, पांच का दो से गुणा करोगे यानी कि दस परसेंट से बढ़ेगा, दस परसेंट मतलब दस से ग्यारह। बात समझ गए? तो मैं क्या बोलूंगा कि अगर मेरे पास दो का गुणा दो चार, चार हजार रुपए होते, अगर मेरे पास चार हजार रुपए होते तो पता है कितना मेरा अमाउंट कितना हो जाता, तेईस का स्क्वायर पांच सौ उनतीस गुणा करोगे ग्यारह से, ग्यारह का गुणा करते हो तो नौ आ जाता है, नौ और दो ग्यारह का एक हासिल लगता, पांच दो सात और एक आठ, और ये हो जाता पांच। तो मेरे जो रुपए हो जाते पांच हजार आठ सौ उन्नीस, या फिर मैं क्या बोलूंगा कि अट्ठारह उन्नीस इतना, चार हजार से पांच हजार कितना, एक हजार आठ सौ उन्नीस, तो एक हजार आठ सौ उन्नीस का मुझे ब्याज मिलता। लेकिन क्वेश्चन क्या बोल रहा है, मेरे पास प्रिंसिपल के रूप में चार हजार नहीं है, बीस हजार है, कितने से गुणा किया गया, पांच से, मैं पांच से गुणा कर दूंगा, ये मेरा आंसर आ जाएगा उन्नीस पचे पंचानवे, अट्ठारह पंचे नब्बे। ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया? बहुत अच्छा भाई, वेरी गुड। SSC स्टूडेंट आपका आंसर करेक्ट आया। आकाश बेटा आपका आंसर थोड़ा सा रॉन्ग आया, कहाँ पर आपने गलती करी उसको बताइए, देख लीजिए एक बार, चेक कर लीजिए, जो भी गलती करी यही करेक्ट कर लेना, एग्जाम में ये गलती रिपीट ना हो। ठीक है, आपको समझ में आ गया ना कैसे करना है। जो भी फ्रैक्शनल ईयर है उस फ्रैक्शन के साथ हम लोग रेट परसेंट को मल्टीप्लाई करेंगे, जो नई रेट परसेंट आ गई उससे हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ऐसा एक क्वेश्चन और मिलेगा आपको तो कर लोगे आप, एग्जाम में आएगा ऐसा क्वेश्चन तो अब आप कर लोगे ना। चलिए बहुत अच्छा सुमित, बढ़िया लगा, मजा आया, बहुत अच्छे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को रीड करो, क्या क्वेश्चन कह रहा है देखो। श्री श्री राम ने एक एफडी में चौदह हजार रुपए का निवेश किया। फिक्स्ड डिपॉजिट, एफडी का मतलब फिक्स्ड डिपॉजिट में चौदह हजार रुपए का निवेश किया। परिपक्वता यानी मैच्योरिटी पर उन्हें कितने रुपए प्राप्त होंगे यदि उन्होंने छह महीने के लिए बीस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश किया था जो तिमाही संयोजित होता है। ठीक है ना। अब देखो ये जो रेट परसेंट है ये कितनी है आपकी, ये आपकी प्रतिवर्ष है। उन्होंने लगाया कितने समय के लिए, छह महीने के लिए, और उस छह महीने में भी कैसे वो तिमाही रूप से संयोजित होता है। क्वेश्चन बहुत गजब है, आप समझोगे पहली बार में तो आपको समझने में ऐसा लगेगा कि क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, है ना। तो देखो भाई, आप कहोगे सर रेट परसेंट क्या है पहले तो ये बताओ, तो मैं बोलूंगा एक साल में बीस परसेंट, एक साल में बीस परसेंट का मतलब अगर मैं बोलता हूं एक साल को तो मैं बारह मंथ्स बोल सकता हूं, बारह मंथ्स में बीस परसेंट। तो अगर मैं तिमाही संयोजित करता हूं, थ्री मंथ्स में कैलकुलेट करना चाहता हूं, तो इसमें बारह मंथ्स में कितने से डिवाइड कर दिया, चार से, तो रेट परसेंट में भी चार से डिवाइड कर दोगे कितना आ जाएगा, पांच परसेंट। जो आपकी रेट परसेंट चलेगी ना इस क्वेश्चन के लिए वो चलेगी पांच परसेंट। अच्छा, और मैंने क्या बोला, छह महीने के लिए, तो तिमाही तीन महीने की एक साइकिल, तो छह महीने के लिए हमें दो साइकिल चाहिए होंगी। पांच परसेंट का मतलब बीस से इक्कीस, तो छह महीने के लिए, आपने कहा पहले तीन महीने के लिए ये, अगले तीन महीने के लिए ये, तो बीस से इक्कीस, यानी कि अगर मैं चार सौ रुपये इन्वेस्ट करूंगा, बीस का स्क्वायर चार सौ, तो मुझे कितना मिलेगा, चार सौ इकतालीस रुपये मिलेगा। ठीक बात है, समझ में आया? क्वेश्चन यही पूछ रहा है, आपको चार सौ रुपये ना दे करके कितना दे दिया, चौदह हजार रुपये दे दिया है। आपसे पूछा इसकी वैल्यू बता दो कितनी आ जाएगी, तो सॉल्व कर लोगे, चार सौ की वैल्यू इतनी, तो एक की वैल्यू बटे में आ गया चार सौ, हमें चाहिए कितना, चार सौ इकतालीस। ये आप सॉल्व करोगे, दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे, चार से ये कट जाएगा सत्तर और सत्तर का आधा पैंतीस, पैंतीस आ जाएगा। पैंतीस का गुणा एक में करोगे, पैंतीस के पांच हासिल लगेगा तीन, पैंतीस चौको एक सौ चालीस, एक सौ तैतालीस, चौदह आपका आ जाएगा, पैंतीस चौको एक सौ चालीस और वन फिफ्टी फोर, तो one five four three five कहाँ पर है, last option is the right answer. चलो बहुत अच्छे, वेरी गुड। और SSC स्टूडेंट बच्चे ने बहुत जल्दी आंसर दे दिया था, वेरी नाइस बेटा। और आकाश का भी आंसर डी पार्ट आ गया, वेरी गुड। ठीक है, चलिए D part is the right answer. Next question पे आ जाइए। अगला सवाल आसान है, त्रैमासिक ब्याज दर से छह हजार सात सौ चौबीस रुपए हो जाती है, आपको बताना है समय की गणना करनी। ये क्वेश्चन एक अच्छा आसान क्वेश्चन है, जरा अटेम्प्ट करो इसका, राइट आंसर फाइंड आउट करो। देखिए छह हजार चार सौ रुपए है, कितना हो जाता है, छह हजार सात सौ चौबीस, ठीक है ना। और किस रेट परसेंट से हो रहा है, दस परसेंट प्रतिवर्ष वाली है, लेकिन त्रैमासिक ब्याज दर से कैलकुलेशन हो रही है। तो आपने कहा बारह महीने एक साल में कितना हो जाता है, दस परसेंट, तीन मंथ्स में कितना हो जाएगा, आपने कहा चार से डिवाइड कर देते हैं, चार से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, पांच बटे दो, ये आपकी रेट परसेंट है। अच्छा देखो, एक बात मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, बहुत सरल सी बात है और बहुत आसानी से आप इससे इस तरह के कितने भी बड़े क्वेश्चन हो बड़े आसानी से आप कर लोगे। मैं आपको बोलूंगा कि अप्रोक्सीमेट जरा इसको ब्याज बताओ कितना मिला, तो चार सौ से सात सौ गया तो तीन सौ और चौबीस, तीन सौ चौबीस ब्याज मिला। अब मैं आपको बोलूंगा कि भले ही compound interest का क्वेश्चन है, लेकिन जब भी आपसे समय पूछा जाए, एक बात मेरी हमेशा याद रखना, समय का जब भी क्वेश्चन हो आप अंदाजे से, यानी कि जैसे कोई साधारण इंटरेस्ट का क्वेश्चन, simple interest का क्वेश्चन, साधारण ब्याज का क्वेश्चन नहीं कर रहे हो, वैसे जरा करो इसको और हर चीज को अप्रोक्सीमेटली करो। तो मैं क्या बोलूंगा कि भाई देखो छह हजार चार सौ पर अब आपकी ब्याज दर भी क्या है, देखो simple interest में ब्याज दर कभी भी छमाही तिमाही नहीं होती है, वो हमेशा इसी रेट से चलती है। तो आपने कहा अगर साधारण ब्याज की बात करें तो तीन सौ बीस रुपए मिलता कब, छह महीने में, लगभग इसके बराबर है ना, आपका आंसर छह महीने ही आंसर आएगा, हंड्रेड परसेंट गलत कभी नहीं होगा। जो मैं आपको बात बोल रहा हूं ये बात आप ध्यान रखना। कभी भी compound interest का क्वेश्चन समय पे बेस्ड बने, आपसे पूछा जाए कितना समय, टाइम बताइए, आप क्वेश्चन को कैसे पढ़ोगे, simple interest की तरह एसआई का क्वेश्चन बन गया। समय कभी पूछा जाए लगभग लगभग में आंसर देखो भाई छह हजार चार सौ है, रेट परसेंट आपकी टेन ही परसेंट चलेगी, तब चेंज ही नहीं होगी। तो छह हजार चार सौ का लगभग मैंने कहा कि भाई ब्याज तीन सौ बीस, अगर छह सौ चालीस के आसपास होता तो मैं बोलता एक साल में छह सौ चालीस देगा, ठीक है ना। अगर यहां पर कितना छह महीने में तीन सौ बीस के आसपास, आपका ब्याज कितना है तीन सौ बीस के आसपास है, तो राइट आंसर कितना हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा छह महीने। कितने लोगों को ये बात समझ में आई? ध्यान रखोगे ना इस बात को, बिल्कुल ध्यान रखना और देखना हंड्रेड परसेंट। आप आज के आज में अभी एक काम करना, आपके पास कोई भी बुक हो जिसमें compound interest का चैप्टर हो, उसमें वो क्वेश्चन निकालना जिनमें समय अवधि के लिए पूछ रहा है, बता रहा है कि कितने टाइम पीरियड में ऐसा हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन में जहां पर आपको प्रिंसिपल और अमाउंट दिया हो या प्रिंसिपल और compound interest दिया हो, आप देखना उसको simple interest से करना और हंड्रेड परसेंट आपका आंसर सही आएगा। ठीक है, चलिए आई होप आपको ये बात समझ में आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, अगला सवाल देखो और इस क्वेश्चन का राइट आंसर फाइंड आउट करो। बोला दस हजार रुपए की दर पर चालीस परसेंट वार्षिक ब्याज, ये रेट परसेंट वार्षिक है, एक वर्ष में बताना है तिमाही और वार्षिक रूप से संयोजित चक्रवृद्धि ब्याजों में कितने का अंतर होगा। यानी कि एक साल का एक साल में अगर मैं कंपाउंड करूं एनुअली और कंपाउंड करूं क्वार्टरली, तो क्वार्टरली जब हम लोग कंपाउंड करते हैं, तिमाही कंपाउंड करते हैं, तो एक साल में कितनी तिमाही बनती है, एक थ्री मंथ्स, एक थ्री मंथ्स, एक थ्री मंथ्स और एक और थ्री मंथ्स। तो इस तरह से चार साइकिल आपकी बनती हैं। चार साइकिल बनती हैं तो रेट परसेंट भी कितना हो जाता है, ट्वेल्व मंथ्स के लिए चालीस परसेंट, तो थ्री मंथ्स के लिए कितना हो जाएगा, चार से डिवाइड कर दोगे, चार से डिवाइड करोगे कितना हो जाएगा, टेन परसेंट के बराबर। तो यहाँ पर रेट परसेंट भी टेन परसेंट हो जाता है। तो दस परसेंट के हिसाब से अब आप देख लो, दस परसेंट के हिसाब से चार साइकिल में कितना हो जाएगा, दस से ग्यारह लिखोगे तो दस से ग्यारह, दस से ग्यारह, दस से ग्यारह और दस से ग्यारह, तो ये कितना हो जाएगा, दस की पावर चार तो दस हजार हो गया, ग्यारह की पावर चार कितना आ जाता है, चौदह हजार छह सौ इकतालीस। ये नंबर कुछ याद रखना, तीन बार तेरह सौ इकतीस, चार बार में चौदह हजार छह सौ इकतालीस। तो कितना ब्याज मिल जाता है, आपने कहा चार हजार छह सौ इकतालीस ब्याज मिल जाता है। और बोल रहा है वार्षिक करे तो वार्षिक करो, तो अगर मैं प्रिंसिपल सेम ले लूं, क्वेश्चन में भी दस ही हजार बोला गया है, तो चालीस परसेंट से एक वर्ष में कितना ब्याज मिलेगा, चालीस परसेंट से एक वर्ष में ब्याज मिल जाएगा चार हजार रुपए। तो चार हजार चार हजार छह सौ इकतालीस में कितने का अंतर है, ये आपका क्वेश्चन हो गया खत्म, एकदम आसान सा क्वेश्चन था, है कि नहीं। D part will be the right answer, ठीक है। चलिए वेरी गुड, ये क्वेश्चन बहुत आसान था। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, और नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़िया क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करो। बोला चार परसेंट प्रति वर्ष की दर से नौ माह के लिए एक लाख रुपए पर चक्रवृद्धि ब्याज जो कि तिमाही संयोजित होता है, आपको कैलकुलेट करना है चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। एक लाख रुपए यानी कि एक डबल जीरो ट्रिपल जीरो, इस पे ब्याज की दर वार्षिक यानी कि ट्वेल्व मंथ्स के लिए कितनी है, चार परसेंट। तो आपको बताना है ब्याज तिमाही यानी थ्री मंथ्स के लिए रेट परसेंट कितनी हो जाएगी, एक परसेंट। एक परसेंट पे और थ्री मंथ्स के लिए मतलब तीन साइकिल हैं, तीन साइकिल मतलब हर थ्री मंथ्स फिर थ्री मंथ्स और फिर लास्टली थ्री मंथ, इस तरह से ये तीन बार आपको ब्याज मिलेगा। तो इन तीन ब्याज के बाद आपको बताना है इस पे ब्याज कितना मिलेगा, एक परसेंट के हिसाब से है क्वेश्चन, बहुत आसान और बढ़िया क्वेश्चन है। करो जरा सॉल्व, देखे कितने बच्चे कर पाते हैं। बहुत अच्छा भाई, वेरी गुड SSC स्टूडेंट बेटा, वेरी नाइस, बहुत अच्छा, बहुत फास्ट और बहुत अच्छा आंसर देता है, बहुत बढ़िया। देखो मैं बोलूंगा कि सर एक साल में कितना मिल जाएगा, एक साइकिल में कितना मिलेगा, थ्री मंथ्स, एक साइकिल हमारी थ्री मंथ्स की है, रेट परसेंट कितना है, एक परसेंट, तो एक साइकिल में यानी कि यहां पर मुझे कितना ब्याज मिलेगा, एक परसेंट, एक परसेंट मतलब एक बटे सौ, यानी कि एक हजार रुपए ब्याज मुझे यहां मिलेगा, ठीक है ना। इसके बाद देखो क्या होगा, अगले मंथ कितना होगा, आपने कहा ये ब्याज तो मिलेगा ही एक हजार रुपए, और इस ब्याज पे ब्याज भी मिल जाएगा एक परसेंट यानी कि दस रुपए, ठीक है ना। समझ में आया? बिल्कुल समझ में आया। लास्ट जो थ्री मंथ साइकिल है इसमें भी आपने कहा सर वो ओरिजिनल वाले नंबर यानी इस पे एक लाख पर एक हजार तो ब्याज मिलेगा ही, इस वाले पर टेन, इसका भी एक परसेंट तो ये टेन रुपए मिलेगा, इसका भी एक परसेंट इस पे भी टेन रुपए मिलेगा, और इस टेन का भी एक परसेंट यानी कि पॉइंट वन इतना आपको ब्याज मिलेगा। <laughs> ये खाली बैठे हुए बच्चे हैं, खाली रहते हैं, अब कोई काम नहीं बचा तो यही सब काम बचता है। <laughs> चलिए भाई ठीक है, तो कितना आपका ब्याज आ गया ये आप कैलकुलेट कर लोगे, एक हजार, एक हजार, एक हजार, तीन हजार और दस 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 तो तीस, तो तीस हजार तीस, तीन हजार तीस दशमलव एक, ये आपका तीन वर्षों में ब्याज आ जाएगा। Very good, C part is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला सवाल देखो, बढ़िया क्वेश्चन है, क्या कह रहा है, सैंतीस हजार पांच सौ रुपए की राशि पर एक सही एक बटे तीन वर्षों के लिए बारह परसेंट की दर से चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा यदि चक्रवृद्धि ब्याज आठ मासिक है, एट मंथली अगर कंपाउंड हो रहा है तो आपको बताना है। देखो सॉल्व कर लो।
अ, अभी sessions डेली नहीं हो रहे हैं, लेकिन थोड़े समय के बाद sessions डेली भी होंगे। अभी तो जैसे जो भी जो भी टॉपिक है जिसमें प्रॉब्लम आती है, जिस भी आ, सब टॉपिक्स में अगर किसी बच्चे को प्रॉब्लम रहती है तो वो कमेंट कर देता है, तो फिर हम लोग उसी टॉपिक पे ही क्वेश्चन सेशन ले लेते हैं। बाकी आने वाले समय में रेगुलर भी sessions स्टार्ट होंगे। SSC जीडी के लिए अभी रेगुलर होंगे। यहाँ पे तो मैं CGL और CHSL ले रहा हूँ तो बहुत अच्छे लेवल से क्वेश्चन स्टार्ट कर रहा हूँ। SSC जीडी में बहुत बहुत बेसिक लेवल के क्वेश्चंस फिर हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए ये आपका क्वेश्चन है, क्या कह रहा है, सैंतीस हजार पाँच सौ रुपये की राशि एक सही एक बटे तीन वर्षों के लिए बारह परसेंट की दर से चक्रवृद्धि ब्याज आपको बताना है कितना होगा यदि चक्रवृद्धि ब्याज आठ मासिक है। देखो जब भी आपका रेट परसेंट बारह परसेंट होता है ना तो बहुत आसान हो जाता है। ट्वेल्व मंथ्स के लिए ट्वेल्व परसेंट, तो जितने मासिक बोले, एट मंथ्स के लिए एट परसेंट, रेट परसेंट कितनी हो गई आठ परसेंट के बराबर। ठीक बात है, समझ गए। तो आठ मंथ्स के लिए आठ परसेंट हो गई। अब देखो एक से एक बटे तीन वर्ष का मतलब समझो, एक से एक बटे तीन वर्ष का मतलब कितना होता है, एक वर्ष का मतलब बारह महीने, तो एक तिहाई मतलब चार महीने, तो टोटल कितने हो गए बारह चार सोलह महीने। तो अगर एट मंथ्स की चक्रवृद्धि ब्याज कैलकुलेट करना है तो सोलह महीने कैसे हो जाएंगे, एट मंथ्स आपके आधे और एट मंथ्स आपके आधे, तो ये दो आपके इस तरह से हो जाएंगे, ठीक है ना। तो दो हो जाएंगे आपके, और रेट परसेंट कितनी चलेगी आठ परसेंट की, ठीक है ना। अच्छा देखो अब क्या हो गया, आपने कहा सैंतीस हजार पांच सौ रुपए था मेरे पास, तो पहले इस एट मंथ्स में कितना ब्याज मिलेगा, आपने कहा आठ परसेंट इसका मिलेगा, तो तीन सौ पिछहत्तर गुणे सौ, तीन सौ पिछहत्तर दो जीरो गुणे आठ बटे सौ करूंगा तो सौ से सौ मैंने काट दिया, तो एक बार में ब्याज कितना मिलेगा, आठ पंचे चालीस के जीरो हासिल लगेगा चार, आठ सते छप्पन और चार साठ के जीरो हासिल लगेगा छह, आठ तीन चौबीस और छह तीस, आपने कहा तीन हजार रुपए ये ब्याज मिल रहा है। तो अगले एट मंथ्स में भी तीन हजार तो ब्याज मिलेगा ही, इसका आठ परसेंट और मिल जाएगा, इसका आठ परसेंट कितना हो जाएगा दो सौ चालीस। तो आपने क्या बोला कितना ब्याज मिलेगा तीन हजार, तीन हजार दो सौ चालीस, कितना हो गया टोटल छह हजार दो सौ चालीस। कहां पर है, C part is the right answer. समझ में आया बेटा, क्लियर हो गया, ठीक है। चलिए तो ये इसका हो गया क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का और फ्रैक्शनल ईयर पे बेस्ड बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। अटेम्प्ट करो सभी लोग और इसका राइट आंसर फाइंड आउट करो। देखिए कितने बच्चे इस क्वेश्चन को करेक्टली कर पाते हैं। सिमिलर क्वेश्चन जैसा अभी आपने किया वैसा ही क्वेश्चन है ये भी, अटेम्प्ट कर लो। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बारह हजार रुपए की राशि पर एक सही एक बटे छह वर्ष के लिए चौबीस परसेंट प्रति वर्ष की दर से ब्याज की गणना सात महीने की दर से की जाती है, कितने ब्याज का भुगतान करने की आवश्यकता है। ये आपका क्वेश्चन है, ब्याज आपको कैलकुलेट करना है।
अटेम्प्ट कर लो, सेम टू सेम क्वेश्चन है। देखो आपका रेट परसेंट कितना आएगा, आप कहोगे बारह महीनों के लिए चौबीस परसेंट है, तो सात महीनों के लिए कितना आ जाएगा, सेवन मंथ्स के लिए आपने कहा बारह दूनी चौबीस, तो सात दूनी चौदह, तो चौदह परसेंट का रेट परसेंट हो जाएगा। एक सही एक बटे छह वर्ष मतलब बारह महीने और एक बटे छह मतलब दो महीने, तो टोटल कितना हो जाएगा, बारह और दो, चौदह महीनों के लिए बात हो रही है, फोर्टीन मंथ्स के लिए बात हो रही है, ठीक है ना। तो ये बारह और दो ये हो गया चौदह महीने, इस तरह से हो जाएगा। तो चौदह महीने हो गया, आपको चाहिए सात महीने पे ब्याज दे दें, तो चौदह महीने मतलब दो साइकिल हो जाएगी, एक सेवन मंथ्स की और अगली सेवन मंथ्स की। तो बोला कितने ब्याज की भुगतान करने की आवश्यकता है, तो आप कहोगे बारह हजार रुपए है, है ना, बारह हजार रुपए है। सेवन मंथ्स और सेवन मंथ्स, ये दो आपको साइकिल इस तरह से देनी पड़ेंगी, और हर साइकिल में क्या रेट परसेंट चलेगा, चौदह परसेंट का रेट परसेंट चलेगा। तो पहले सात महीने में कितना आपका ब्याज आ जाएगा, आपने कहा बारह गुणे चौदह करते तो कितना आता, तेरह प्लस वन, तेरह माइनस वन। देखो बारह हजार गुणे चौदह परसेंट बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो काट दो, बारह का गुणा चौदह से कैसे करोगे, एक नंबर तेरह से एक छोटा है, एक तेरह से एक बड़ा है, तेरह का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर, तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन, एक कम कर दोगे तो वन सिक्स एट जीरो, सोलह सौ अस्सी रुपए आपको ब्याज मिलेगा। तो अगले महीने भी सोलह सौ अस्सी तो मिलेगा ही, इसका चौदह परसेंट और निकालना पड़ेगा। अब इसका चौदह परसेंट बहुत कठिनाई भरा हो जाएगा, तो आसान तरीका सीख लो। सोलह सौ अस्सी का दस परसेंट कितना होता, एक सौ अड़सठ, तो एक परसेंट कितना होता, एक परसेंट होता सोलह दशमलव आठ, तो चार परसेंट कितना होगा, इसमें चार से गुणा कर दो, सोलह चौको चौसठ, आठ चौको बत्तीस, तो चौसठ और तीन सड़सठ दशमलव दो, इन दोनों को जोड़ दो तो ये आपका चौदह परसेंट हो गया कितना, सोलह और छह बाईस, बाईस यानी कि दो सौ बीस, दो सौ बीस और दो सौ तीस, दो सौ पैंतीस, दो सौ पैंतीस दशमलव दो, ये आपका ब्याज आ गया कितना, चौदह परसेंट किसका, सोलह सौ अस्सी का। तो सोलह सौ अस्सी का पहले तो डबल कर दोगे कितना हो जाएगा, सोलह दूनी बत्तीस और तैंतीस सौ साठ, तो तैंतीस सौ साठ ये आ गया। इसमें आप और जोड़ दोगे, इसमें और जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, नाइन फाइव पॉइंट टू और तीन दो पाँच और तीन, three five nine five point two, कहाँ पर है, तीन दो पाँच, ए पार्ट में दिया गया, A part is the right answer. चलो बहुत बढ़िया। आर के फनी कॉमेडी वीडियो भैया जी, भैया जी आपने बोला कि आपको समझ में नहीं आया, तो बेटा क्या आपको इसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आई या फिर इससे पहले के भी किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आई, या फिर आपको किसी भी क्वेश्चन को आपको समझने नहीं आया, या आपने अभी ही सेशन को ज्वाइन किया है, बताइए आपने क्या अभी सेशन को ज्वाइन किया क्या?
अ, नहीं तो आपको क्या समस्या आ रही है आप बता दो एक बार, तो फिर मैं उसका सॉल्यूशन बता देता हूँ। अच्छा जस्ट इंटर किए, ओके चलो कोई नहीं। आज तो यहाँ तक ही मैंने क्वेश्चंस डिस्कस किए, थोड़े से अच्छे लेवल के क्वेश्चंस यहाँ पे मैंने डिस्कस किए हैं। जो भी बच्चे CGL का एग्जाम देने वाले हैं या जो CHSL की तैयारी कर रहे हैं और थोड़ा सा उनको एक मतलब बेसिक जिनको थोड़ा बहुत आता है, कुछ इम्प्रूवमेंट के लिए मैंने चीज़ें बताई हैं यहाँ पर कि क्या-क्या आप चीज़ें और इस तरह से कर सकते हो या क्वेश्चन को करने का जो तरीका आप लगाते हो उससे क्या इम्प्रूवमेंट आप कर सकते हो, ठीक है ना। बाकी आप रेगुलर रहना सेशंस में, अगर कोई भी दिक्कत रहती है, कुछ नहीं समझ में आता है तो आप मेरे सेशन को किसी भी सेशन में ज्वाइन करना, आप अपना कमेंट करना, मैं आपको बहुत बेसिक लेवल तक से भी क्वेश्चन को एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। चलिए बाकी बच्चे, मजा आया मुझे भी आप बच्चों के साथ, और आप बच्चों ने बहुत अच्छे से कमेंट किया और राइट आंसर्स बहुत जल्दी जल्दी निकाले, खास करके SSC स्टूडेंट और आकाश जैन, दोनों बच्चे बहुत बढ़िया। सुमित ने भी, सुमित ने अच्छा चीज़ों का बहुत अच्छा, ठीक है, यस। तो CHSL की तैयारी बहुत जल्द कराएंगे राघव यादव, और कंप्लीट तैयारी आपको यहाँ पर ही चैनल पर मिलेगी। और रेगुलर अभी सेशन की टाइमिंग फिक्स नहीं है, अभी कुछ टॉपिक्स को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, और बाकी रेगुलर जब सेशन स्टार्ट होगा तो आपको बिल्कुल नोटिफिकेशन आएगा, वहाँ से आप ज्वाइन करिएगा रेगुलर सेशंस। अभी हम लोग कुछ टॉपिक्स जो इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उनको डिस्कस यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है। चलो तो मजा आया आज के सेशन में, बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस करी, बहुत सारे क्वेश्चंस डिस्कस किए compound interest के, खास करके फ्रैक्शनल ईयर या फिर जब कंपाउंडेड मंथली क्वेश्चन पूछता है वो हम लोगों ने डिस्कस किया। बिल्कुल बेटा, मेरा Unacademy प्लस पर कोर्स चल रहा है, अगर आपने Unacademy नहीं ज्वाइन करी है तो आप बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हो Unacademy, मेरा कोड यूज कर सकते हो ashish.tiwari। और जो बच्चे Unacademy पर हैं और मुझसे पढ़ना चाहते हैं या कोई भी डाउट्स हैं तो देखो डाउट्स के लिए मैं फोर टू फाइव पर स्पेशल सेशन लेता हूँ, यानी कि फ्री क्लास रहती है, आप अपने डाउट्स पूछिए। बाकी जो बच्चों को अगर कुछ और पूछना है तो नाइट में भी नाइन फिफ्टीन पर और दोपहर में दो बजे, इन टाइम्स में मेरी क्लास रहती है प्लस सेशन। तो जो लोग प्लस में हैं ऑलरेडी वो लोग इस टाइम पर ज्वाइन कर लें। बिल्कुल बेटा, SSC जीडी की वैकेंसी बढ़ गई है, पैंतालीस हजार के आसपास हो गई है। तो जो भी बच्चे जीडी के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो भाई बहुत ही बढ़िया मौका है ये। जीडी की वैकेंसीज डबल हो गई हैं ऑलमोस्ट, तो बहुत अच्छा है। एवरेज पढ़ना है <laughs> बिल्कुल। अच्छा ज्वाइन कर रखा है आकाश, तो बिल्कुल ज्वाइन करना आप दो बजे दोपहर में या फिर नौ सवा नौ बजे रात में, अभी नाइट में एक घंटे बाद, तो वहां पर हम लोग फिर डिस्कस करते हैं, कोई भी दिक्कत है तो। अरे वाह, ठीक है, चलिए तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में। तब तक सभी बच्चे अपना ख्याल रखिए, बढ़िया से रहिए। एग्जाम पास है तो तैयारी करते रहो, मेहनत करते रहो, लगे रहो, ठीक है। Take care, bye bye.